लेकिन मैं बताये हूँ आपको एससी 10 चीजे आपको देखने को मिलेगी नए x7 में तो चली शुरूबात करते हैं आप सारी चीजों के साथ और दिखाते हैं कि one plus seven है कैसा सबसे पहली बात जो one plus seven की confirm हो चुकी है almost वो यह है कि one plus seven जो है एक selfie pop-up camera के साथ आएगा कुछ-कुछ वैसा ही design जैसा आपने देखा है वीवो के phones में जैसा आपने देखा है oppo f11 pro में कुछ-कुछ वैसा ही एक selfie pop-up camera जो है आपको मिलने वाला है और यह pop-up camera आपको ऊपर के top bottom में मिलेगा और साथ ही साथ जो display है वो पूरा full view display होगा one plus seven पे यानि कि पूरा display जो आपको bezel list मिलेगा कोई भी notch का drama नहीं रहेगा one plus seven में एक चीज और confirm हो चुकी है जो कि नहीं मिलने वाली है और वो है wireless charging जी हां ऐसा कुछ confirm कर चुके हैं यहां पे one plus के CEO पी पीटलू one plus seven में पहली बार ऐसा हो सकता है कि आपको proper जो है waterproofing मिले यानि कि यह phone ip68 certified हो सकता है का हला कि company warranty नहीं देती है ip68 certification के बाद भी चाहे वो samsung का phone हो या apple का phone हो लेकिन फिर भी अगर ऐसा feature आपके phone में रहता है तो फोन पानी में भीगने से या गलती से पानी में गिरने से खराब नहीं होता है जो कि अच्छी बात है इसके बाद एक और बात करें तो यहां में micro SD card slot के बारे में थोड़ी अटकले लगाई जारी है कि micro SD card slot one plus seven में शायद आपको देखने को मिल जाए अगर वो देते हैं तो वो और भी अच्छा रहता है क्योंकि phone और long term तक यूज किया जा सकता है खासतर से उन लोगों के लिए जो कि 64 GB version जो है लेंगे one plus seven का ऐसा भी सुनने में आया है कि one plus seven में शायद आपको 64 GB version मिले गा ही नहीं अब यह बहुत disappointing बात होगी अगर ऐसा होगा और ऐसे में 64 GB version का म एक नहीं दो speaker मिलेंगे यानि कि आपको एक stereo sound quality जो है मिल जाएगी charging port की बात करें तो यहां पर USB 3.1 वाला charging port होगा one plus seven में जो कि अगें एक USB-C port का लेकिन wireless charging तो होगी नहीं तो वो अगें हम यहां पर miss करेंगे one plus seven में जो कि आनीं चाहिए लेकिन यहां पर कन्फर्म होगा इसकी प्राइब और वह 5G वर्जिन जो है basically US के लिए और यूरोप के लिए रहेगा हमारे एंडिया में तो 4G फीक से काम नहीं कर रहा कॉल ब्रेक इतना जाद होता है तो ऐसे में 5G का तो क्या ही काम है अगर आप एग्री करते हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना इस तरह के और वीडियो के लिए 1 प्लस 7 में यहाँ पे 12GB वाला वर्जन भी आपको देखने को मिल सब्सक्राइब तो ऐसे में अभी तक जो वन प्लस का हमने फोन देखा है जिसमें मैक्समुम राम जो है 10GB तक गई है यहाँ बारा जी बी एक होगा यहाँ पर 48MP camera एक होगा यहाँ पर वाइड एंगल camera और एक होगा यहाँ यहाँ पर डिफ सेंसर तो ओवरोल देखा जाए तो यह देखा जाए तो यह देख सेंसर बिसिकली टीओ एफ कामरा होगा जैसे आप 3D मॉडलिंग भी कर पाएंगे 48MP जो कामरा है वो सोन सकता है कि OnePlus 7 इंडिया आ सकता है बस कुछ कमिया यहाँ पर वालेस चार्जिंग करना होना हलाकि सेल्फी camera यहाँ पर आपका अच्छा खासा सेल्फी camera होगा कम से कम मेरे ख्याब से 32MP के सेल्फी camera आपको मिल जाएगा पॉप-प कैमरा के फॉर्म में OnePlus 7 तो यह थी सारी डीट कर दो यहाँ उपान सेल्फी होग पर आपका अवाँ